Hello student, welcome to my channel Ajab Gajab English. आज है डे थर्टी वन और आज हम डिस्कस करने लगे हैं class ten C B S E footprint without feet book का एक चैप्टर और चैप्टर का नाम क्या है, द मिडनाइट विजिटर। तो चलिए फटाफट इस चैप्टर को हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन देख लिए। ये जो स्टोरी है, ठीक है, वो किसके बारे में है, एक ऑजिबल। ऑजिबल जो है एक सीक्रेट एजेंट है जिसका नाम क्या है, ऑजिबल है, और वो एक्सपेक्ट कर रहा है कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट, ठीक है। और एक अनदर सीक्रेट एजेंट है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, मैक्स है। वो ऑजिबल को धमकाता है क्योंकि उसके हाथ में एक पिस्टल होता है और ये कहता है कि ये रिपोर्ट जो है तुम मुझे दे दो। तो इस पर्टिकुलर स्टोरी में हम देखेंगे कि किस तरीके से ऑजिबल जो है एक मनगढ़ंत जो कहानी है वो बनाता है और इसका रिजल्ट क्या होता है, जो मैक्स है वो बेवकूफ़ बन जाता है और फाइनली उसकी डेथ हो जाती है। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा इंट्रोडक्शन। चलिए फिर फटाफट जो है हम इस चैप्टर में जितने भी कैरेक्टर्स हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला कैरेक्टर है यहाँ पे ऑजबल, ठीक है, जो क्या है एक सीक्रेट एजेंट है, ठीक है। लेकिन वो सीक्रेट एजेंट जो है वो लगता नहीं है, उसकी अपीयरेंस जो है, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है, वो फैट है, ठीक है ना। इस वजह से क्योंकि मोस्टली हमारे दिमाग में ये इल्यूजन होता है कि जो कोई सीक्रेट एजेंट है वो बिल्कुल फिट होगा लाइक विद्युत जामवाल, ठीक है, बट यहाँ पर जो सीक्रेट एजेंट है वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। दूसरा क्या है, फाउलर। फाउलर क्या है, एक यंग रोमांटिक राइटर है जो किसी एक्साइटमेंट के लिए देख रहा है इधर उधर कि कुछ कहीं से उसे एक ऐसी न्यूज़ मिले, ठीक है, जो उसको एक्साइट करे। इस वजह से वो ऑजिबल्स के साथ एक अपॉइंटमेंट लेता है कि एक इवनिंग मैं आपके साथ रहूँगा, ताकि वो ये देखना चाहता है कि जो ऑजिबल है, जो सीक्रेट एजेंट्स हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। I hope it is clear. जो यहाँ पे थर्ड कैरेक्टर है वो क्या है, एक सीक्रेट एजेंट है, बट ये है राइवल है ऑजिबल का। मतलब क्या, दोनों के दोनों अपोजिट चलते हैं, ऑजिबल और मैक्स एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि किस तरीके से जो मैक्स है उसको बेवकूफ़ बनाया जाता है ऑजिबल के द्वारा और उसका रिजल्ट क्या होती है, मैक्स की डेथ हो जाती है। I hope it is clear. चलिए फिर इस चैप्टर का जो भी हाईलाइट्स है, जो रिवीजन नोट्स हैं, वो मैं आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ, तो ध्यान से समझना। ऑजिबल जो है, ठीक है, एक स्मार्ट सीक्रेट एजेंट तो है, बट वो देखने में बिल्कुल भी स्मार्ट नहीं है क्योंकि उसकी हाइट भी शॉर्ट है और वो फैट है, ठीक है, विद्युत जामवाल की तरह एकदम फिट एंड फाइन नहीं है, ठीक है। तो इसकी वजह से कोई भी ये मतलब बिलीव नहीं करता है कि ये क्या है, एक सीक्रेट एजेंट है, ठीक है। फाउलर जो है वो एक यंग राइटर है और वो चाहता है कि मैं एक इवनिंग जो है वो ऑजिबल के साथ बिताऊं ताकि मुझे सीक्रेट एजेंट के बारे में कुछ ना कुछ पता लगे। तो इस वजह से ये दोनों जो हैं, ठीक है, होटल के सिक्स्थ फ्लोर पर कमरा लेते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही वो रूम में जाते हैं तो एक अनदर सीक्रेट एजेंट है जिसका नाम क्या है, मैक्स, वो ऑलरेडी रूम के अंदर होता है और उसके हाथ में एक गन भी होती है। I hope it is clear. और वो क्या है, जैसे ही ऑजबल को देखता है तो गन पॉइंट पे उसे कहता है कि जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स है ना वो तुम मुझे दे दो। अब देखो ऑजबल जो है उसे ये पता है कि मैक्स के हाथ में एक गन है, ठीक है, और वो अगर चाहे तो हमें शूट भी कर सकता है। इस वजह से ऑजबल क्या करता है, एक स्टोरी जो है वो क्रिएट कर देता है। और स्टोरी में क्या कहता है, यार जो मेरा रूम है ना उसकी जो बालकनी है, ठीक है, वहाँ से पहले भी एक बंदा जो है मेरे रूम में एंटर कर गया था। मैंने कितनी बार बोला है मतलब जो होटल वालों को कि मुझे कोई और कमरा दिया जाए, लेकिन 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 यहाँ पर एक ट्विस्ट है क्या कि यहाँ पर कोई भी बालकनी नहीं है। I hope it is clear. अब ध्यान से समझते जाना। सडनली क्या होता है, अचानक से, ठीक है, ये तीनों जो हैं, ठीक है, फाउलर हो गया, मैक्स हो गया, ऑजिबल हो गया, ये तीनों रूम में होते हैं और अचानक से रूम को जो है खटखटाया जाता है, ठीक है। ऑजिबल जो है इस तरीके से रिएक्ट करता है कि भाई मैंने लोकल पुलिस को बुलाया था, शुक्र है वो आ गई। तो इस वजह से जब मैक्स ये सुनता है कि अरे पुलिस है बाहर, तो उसको ये लगता है कि जब तक पुलिस रूम के अंदर है मैं बालकनी में छुप जाता हूँ और जैसे ही जो पुलिस है रूम के बाहर चली जाएगी तो मैं वापस रूम में आ जाऊँगा। और इसकी वजह से वो क्या करता है, बालकनी को, बालकनी है ऐसा समझकर वो खिड़की से बाहर निकल जाता है। लेकिन आपको पता है कि वहाँ पर कोई भी बालकनी नहीं थी और इसका रिजल्ट क्या होता है, मैक्स जो है सिक्स्थ फ्लोर से सीधा नीचे गिर जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। I hope it is clear, very good. अब देखो जैसे ही मतलब कि ऑजबल जो है वो दरवाज़ा खोलता है तो वो देखता है कि बाहर कौन है, एक वेटर है, ठीक है, जो एक ड्रिंक जो है वो सर्व करने आया है ऑजबल को। वो ड्रिंक जो ऑजबल ने ऑर्डर किया था कि जब मैं रूम में पहुंच जाऊंगा तो तुम जो ड्रिंक है वो मेरे रूम में पहुंचा देना, ठीक है। अब आप इस चीज़ को देख सकते हो कि ऑजबल जो है, ठीक है, वो क्या है, एक सीक्रेट एजेंट है, बट वो लगता नहीं है कि वो एक सीक्रेट एजेंट है, ठीक है। मैक्स जो है वो भी सीक्रेट एजेंट है, बट क्या है, बेवकूफ़ है और उसका रिजल्ट क्या होता है, वो मर जाता है। तो ये सारी चीज़ें कौन देख रहा होता है, फाउलर देख रहा होता है। तो उसे ये यकीन हो जाता है कि हाँ जो ऑजिबल है वो सच में एक अच्छा सीक्रेट एजेंट है। तो यहाँ पर एक चीज़ देखना बच्चे, दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या, कि अगर जो इंसान जैसा दिखता है हमेशा वो वैसा नहीं होता है। कई बार हम गेस कर लेते हैं, ठीक है, कि ये इंसान ऐसा है, वो इंसान ऐसा है, बट वैसा होता नहीं है। लुक से आप बंदे की जो मतलब आप कह सकते हो क्वालिटीज़ है ना, उसको आप जज नहीं कर सकते हो। I hope कि आपको चैप्टर जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। ये रहा आपके सामने पहला एक्सट्रैक्ट। फटाफट वीडियो को पॉज कीजिए, एक्सट्रैक्ट को पढ़िए और फटाफट जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर ढूंढिए। और जो पहला क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन जो है वो है आपका option C. I hope it is clear, very good. चलो अब क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है वो आपके स्क्रीन पर है, फटाफट वीडियो पॉज करके आप जो है इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर टू का वो कौन सा है, option D. I hope it is clear, very good.
अब आगे बढ़ते रहिए, क्वेश्चन नंबर थ्री आपके स्क्रीन पर है, फटाफट क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए और फटाफट जो है वो आंसर लगाइए, ठीक है। और जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थ्री का वो है option C. I hope it is clear, very good. Question number fourth जो है वो फटाफट देखिए, name the chapter from which the given extract is taken from. अब आपको ये पता है कि ये जो एक्सट्रैक्ट है कौन से चैप्टर का है, ये तो बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है। तो ऑप्शन यहाँ पर कौन सा राइट है, option number fourth. I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरे चैनल पे आके आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ होगा। बच्चे मेरी आवाज़ ख़राब है क्योंकि दो चार दिनों से मुझे फीवर हो रखा है और गला भी ख़राब है, तो प्लीज़ कोऑपरेट करते रहना, लेकिन अपनी जो स्टडी है उसे जारी रखना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहो मुस्कुराते रहो। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Bye bye, take care, have a good day.